मंडली में से किसी को जीतना ही नहीं है बस एक दूसरे को जिताना है तीना और प्रियांका का कुछ ऐसा ही बयान सामने आया है दोस्तों चलिए बात करते हैं स्वागत है आप सभी का पॉलिवोड स्पाई में मैं हूँ अदती शर्मा तो दोस्तों देखा जाए तो मंडली अभी भी फॉर्म में नहीं है और उनका गेम के लिए उनका मतलब उनका एक्टिव होना सिर्फ प्रियांका से भिड़ना होता है जिसके लिए वो सारे के सारे एक जुट होकर आ जाते हैं और प्रियांका पर चिलाना शुरू करते हैं जब बात नहीं बनती है जब उन्हें लगता है उनके पास अपॉइंट्स खतम हो रहे हैं तो वो अंकित को बीच में घसीट लेते हैं अब ऐसे में लडाई तो बहुत अगड़ी होई है लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि टीना और प्रियांका एक साथ बैठकर डिनर कर रहे हैं जहां पर टीना कहती है कि ऐसा लगता है कि मंदली में किसी को खुद जीतना ही नहीं है स्टैन तो पहले से ही कहता है कि मुझे ट्रोफी नहीं चाहिए शिव को मिल जाए शिव ने भी अब ऐसा लगता है हाथ कड़े कर दिये हैं वो भी सोचता है मुझे तो मिल नहीं रही चलो कोई बात नहीं निमृत को मिल जाए लेकिन हमारे मंदली से ही कोई जीतना चाहिए तो यहाँ पे हम लोग ऐसे नहीं है ना हम लोग individual game खेल रहे हैं हमें अपने लिए भी आवाज उठानी है हमें ट्रोफी दूसरे को नहीं देनी हमें खुद के लिए जीतनी है जिस पर प्रियंका ने कहा कि हाँ I agree करती हूं मैं इस बात पर और मैंने कुछ दिन पहले कहा भी था कि ऐसा लगता है कि शिव ने अब ट्रोफी की तरफ से जो है किनारा कर लिया है शिव ने हाथ कड़े कर दिये हैं कि ट्रोफी मुझे नहीं मिलने वाली और अब वो यही कोशिश कर रहा है कि जो भी हो अच्छा वो मेरी मंडली के लिए ही हो आप सभी को क्या है दोस्तो इस पर कहना कॉमेंट्स में जरूर बताइए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में